हाँ जी बच्चे, देखेंगे लास्ट क्लासेस में हम क्या सीख रहे थे, product rule. तो उसमें कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी हमारी रह गई थी। आइए आज की क्लास में उसको हम कंप्लीट करते हैं। सिक्स एक्स की पावर टू माइनस एक्स और into e raise to power x. Clear है बच्चे, समझे? तो यहां पर आप देखेंगे तो सबसे पहले आपके पास में कितने फंक्शन है, दो फंक्शन है इसमें। दो फंक्शन कौन से देख रहे हो आप? सबसे पहले आप इस फंक्शन को देखिए और एक फंक्शन आपका ये है, और दो फंक्शन आपके मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो इस केस में आप क्या करेंगे, तो सबसे पहले आप इसको आप y के इक्वल लेट कर लें, तो आप निकालेंगे अपना dy upon D x. कैसे निकालेंगे? सबसे पहले फर्स्ट फंक्शन का आप डेरिवेटिव लीजिए, d upon with respect to x, और आपके पास में वो है sixteen x square minus x, और आपको सेकंड आपको सेम रखना है और प्लस का साइन, उसके बाद अब आपका फर्स्ट सेम रखना है sixteen x square minus x, और अब आपको डेरिवेटिव लेना है सेकंड फंक्शन का जो कि e raise to power x है। अब इसको सॉल्व करेंगे अगर आप यहाँ पे d y upon d x equals to, तो आप इसका डेरिवेटिव क्या होगा बच्चे, पावर नीचे आएगा, कितना आएगा आपका थर्टी टू एक्स, और इसका डेरिवेटिव क्या होगा माइनस वन, ये ऑलरेडी हम बेसिक कॉन्सेप्ट में समझ चुके हैं, और इनटू क्या हमारे पास में e raise to power x, और इसी तरीके से यहाँ पर हमारे पास में है sixteen x square minus x, और यहाँ पर भी हमारे पास में e raise to power x का डेरिवेटिव क्या रहता है, e raise to power x ही रहता है। क्लियर है बच्चे, बात समझे? E raise to power x का derivative e raise to power x ही रहेगा आपका। अब इसको आप सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर आपके पास में चीजें कॉमन निकल करके आ जाती है e raise to power x, तो यहाँ क्या बचा आपके पास में थर्टी टू एक्स माइनस वन और plus sixteen x square minus x. अब सॉल्व करते हैं आप इसको, e raise to power x thirty two आपके पास में सिक्सटीन एक्स स्क्वायर और थर्टी टू एक्स में से एक एक्स गया तो आपके पास में प्लस थर्टी वन एक्स और आपके पास में माइनस वन। ये आपका फाइनल आंसर रहा। क्लियर है बच्चे, कोई डाउट? हाँ, ये फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चे। अजय ऐसा करते हैं, आपकी फीस मैं आज रिफंड करवा देता हूं तो आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना?
ठीक है जी, मैं आपके आज रिफंड करवा करके आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देता हूँ। ठीक है, हाँ जी। आपको टीचर नहीं चाहिए, आपको चाहिए एम्प्लॉय। हम खुद कोशिश करते हैं क्लासेस टाइम पे स्टार्ट हो जाए, बट इससे पहले कुछ बैचेस होते हैं, उससे कुछ कॉन्सेप्ट कई बार रह जाते हैं, बच्चे कई बार बीच में आना जाना लगा रहता है तो हो जाता है। बट आपका एम्प्लॉय चाहिए तो मैं आपका एम्प्लॉय नहीं हूँ, तो इसलिए आप आज अपना रिफंड करवाइएगा। अजय को मैं कह रहा हूँ बस, और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मैं नहीं, मैं, मैं नहीं चाहता मेरा कोई बच्चा इतना परेशान हो। X log x plus two raise to power x, clear है बच्चे? हाँ जी। तो यहां पर आप देखेंगे, अगर आप इसका डेरिवेटिव लेते हैं तो सबसे पहले आप इसको क्या करें, y के इक्वल आप इसको आप रखेंगे, सॉल्व करेंगे आप यहां पर dy upon dx equals to, तो डेरिवेटिव आप ले रहे हैं इसका, तो दो फंक्शन आपके पास में है, एक फंक्शन आप इसमें से एक ये, अब खैर आपके पास में दो फंक्शन, एक तो x log x एक प्लस ये है। इसका डेरिवेटिव आप वैसे सिंपली ले सकते हैं, पहले फर्स्ट का डेरिवेटिव लेंगे ना, पूरे फंक्शन डेरिवेटिव लेंगे। तो फर्स्ट का डेरिवेटिव अगर आप लेते हैं तो d upon D x, मैं लिख देता हूं कि पहले आपको x log x का डेरिवेटिव लेना पड़ेगा और फिर आपको डेरिवेटिव, क्योंकि आपके पास में जब आपको याद होगा कि three x square plus five x derivative ले रहा था मैं, तो मैं इसका भी डेरिवेटिव ले रहा था जब प्लस का साइन होता था तो, और मैं इसका भी डेरिवेटिव ले रहा था। क्लियर है बच्चे? हाँ जी, देखिए जरा, आपके पास में d upon D x, तो ये प्लस का साइन है ना बच्चे, तो इसका भी डेरिवेटिव लेना पड़ेगा मुझे, और मुझे derivative d upon d x, मुझे डेरिवेटिव आपका two raise to power x, मुझे इसका भी डेरिवेटिव लेना पड़ेगा। अब सॉल्व करते हैं इसको हम, d y upon d x equals to, अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो यहां पर इसका डेरिवेटिव लेने जा रहे थे, एक प्रॉब्लम आ गई, क्यों, दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहा है, तो यहां पर product rule अप्लाई हो जाएगा। क्लियर है बच्चे? product rule मैं बार बार नहीं लिख रहा हूं, मैं डेरिवेटिव को इससे भी रिप्रेजेंट कर देते हैं हम। फर्स्ट का derivative and second same plus, उसके बाद फर्स्ट सेम एंड सेकंड का डेरिवेटिव। क्लियर है बच्चे? तो ये इसका डेरिवेटिव हो गया, और यहां पर अगर आप इसका डेरिवेटिव लेते हैं a raise to power x का, तो सेम रहता है a raise to power x, और इनटू हो जाता है लॉग ए। बच्चे बेसिक रूल आपको मैं बता देता हूं, लाइक जैसे कि मान लीजिए कि आपके पास में मैंने बताया था a raise to power x में अगर डेरिवेटिव लेंगे, मतलब जो जिसके रिस्पेक्ट में ले रहे हैं वो एज अ पावर में है, तो आप क्या करते हैं, इसको एज it is ही रखते हैं और जो बेस है उसको लॉग से मल्टीप्लाई करके लिख देते हैं। ये एक रूल, बेसिक रूल में हमने पढ़ा था इसको। तो two raise to power x और हम ए रेस टू पावर इसका डेरिवेटिव लेंगे तो सेम रहेगा और लॉग टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा। आगे सॉल्व करते हैं d y upon d x equals to, इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो फर्स्ट का डेरिवेटिव कितना हो जाएगा एक्स का, ये वन होगा, तो ये सिर्फ लॉग एक्स रहेगा क्योंकि एक्स का डेरिवेटिव वन होता है, और यहाँ पर आपके पास में x इंटू लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, वन अपॉन एक्स होता है, और plus two x into log two. खैर लॉग टेबल आपके पास में होगा तो आप वैल्यू रिप्लेस कर सकते हैं। वैल्यू कैसे निकालते हैं, लॉग की वैल्यू कैसे निकालते हैं, ये मैं आपको एक क्लासेस में अच्छे से डिटेल में पूरी एक क्लास में रख दूँगा जब आपको जरूरत पड़ेगी लॉग की। लॉग एंटी लॉग सब कुछ सिखाऊँगा आपको, बस अब पहले आप ना कैलकुलेशन सीख लीजिए बच्चे। सॉल्व करेंगे तो मेरे पास पे क्या है, लॉग एक्स, लॉग एक्स अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास में log x plus one, clear है, और प्लस यहाँ सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ लॉग एक्स है, ये एक्स एक्स कट गया तो प्लस वन और plus two raise to power x into log two. तो फाइनल रिजल्ट क्या रहा आपके पास में, आप यहाँ से क्या करेंगे, log x plus one two raise to power this one, आपके पास में क्या रहा, ये फाइनल रिजल्ट रहा। बच्चे कोर्स की बिल्कुल चिंता नहीं करेंगे आप, क्योंकि आपका टेन ईयर भी सॉल्व करवाना है, प्लस में ये भी सॉल्व करवाना है। तो अभी तो क्लास ऑल्टरनेट चल रहा है आपका, लेकिन थोड़ा सा आप थोड़ा कंफर्टेबल आ जाए हो जाए, और उसके बाद आपकी क्लासेस जो है रेगुलर बेसिस पे भी हो सकती है। आपकी क्लासेस में या फिर मेरे पास नाइट का टाइम रहता है, अर्ली मॉर्निंग का टाइम रहता है, बट आप उस समय अवेयर नहीं रहते, तो कुछ चीजें जो आसान है मैं उसको रिकॉर्ड कर करके भी आपके फोल्डर में मैनेज करता हूँ। हाँ जी बच्चे देखिए जरा, dy upon dx equals to log x plus one upon two raised to power x into log two. समझ में आ गया? अब कौन सा स्टेप पूछ रहे हैं आप? फर्स्ट सेकंड थर्ड स्टेप। इसमें किसी भी कांस्टेंट नंबर के ऊपर पावर अगर आपका x आ जाए तो उसमें क्या रहते हैं, उसका डेरिवेटिव सेम रहता है और इनटू लॉग मतलब बेस से मल्टीप्लाई हो जाता है। और आप अगर x का डेरिवेटिव लेंगे तो वन आता है, लॉग x रहेगा प्लस x और लॉग x के डेरिवेटिव क्या होता है, वन अपॉन एक्स होता है, plus two raise to power आपके पास में x into log two. अगर आप सॉल्व करेंगे यहाँ पर log x plus one plus two raise to power x और लॉग आपके पास में हो गया। क्लियर है बच्चे, कोई डाउट?